Welcome students, welcome to the online classes provided by MDN school Kalayat. जैसे कि बच्चों आपको पता ही है, हमने चैप्टर शुरू किया हुआ है सोशल स्टडी में हिस्ट्री का सेकंड चैप्टर, जिसका नाम था ये यूरोप में समाजवाद और रूसी क्रांति। मैंने कल की वीडियो में आपको क्या करवाया था कि यूरोप में किस तरह से सामाजिक परिवर्तन हुआ और किस तरह से समाजवाद को धीरे धीरे समर्थन मिला। मैंने आपको बताया कि समाजवादियों ने क्या कर लिया था, एक अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर संस्था स्थापित की थी जिसका नाम था द्वितीय इंटरनेशनल, ठीक है। लेकिन अभी तक यूरोप के किसी भी देश में साम्यवादी या समाजवादी सरकार नहीं बनी थी। तो सबसे पहले जो समाजवादी सरकार बनती है वो 1917 की रूसी क्रांति के बाद कहाँ बनती है? रूस में बनती है बच्चों। तो आज हम पढ़ेंगे 1917 की रूसी क्रांति के बारे में, जिसका दूसरा नाम बोल्शेविक क्रांति भी है। जो ये बोल्शेविक था बच्चों, ये क्या था? एक दल था, वहाँ पर पार्टी थी जिसके नेतृत्व में ये क्रांति हुई थी। तो जो रूसी क्रांति हुई बच्चों वो कब हुई थी? बीसवीं शताब्दी में। जिस तरह से अठारहवीं शताब्दी की सबसे महत्वपूर्ण घटना थी फ्रांस की क्रांति, और उसने पूरे यूरोप को, फ्रांस को किस तरह से स्वतंत्रता का, समानता का, बंधुत्व का क्या दिए थे, अस्त्र शस्त्र प्रदान किए। ठीक उसी तरह से जो ये रूस में क्रांति हुई ये बीसवीं शताब्दी की महत्वपूर्ण घटनाओं में से मानी जाती है। तो ये क्रांति किस तरह घटित हुई, कैसे हुई, या किस तरह से मतलब कि इसने पूरे संसार को क्या दिया, किस तरह से मतलब कि रूस के साम्राज्य को हिला दिया और निरंकुश राजतंत्र को ख़त्म किया, तो उन सभी बातों को जानने से पहले हमें क्या जानना होगा भाई, ऐसे क्या कारण थे जिनके कारण ये क्रांति हुई। तो सबसे पहले हम रीजन जानेंगे कि रूस में क्रांति क्यों हुई। देखिए कि जो यूरोप के सबसे पिछड़े औद्योगिक देशों में से एक कौन सा था? रूस था। रूस क्या था? यूरोप के सबसे पिछड़े देशों में था उस समय जब रूस में क्या हुई थी, क्रांति हुई थी। रूस में यह समीकरण उलट गया, भी चेंज हो गया कि धीरे धीरे औद्योगिक क्रांति ने वहाँ पर पैर पसारे, धीरे धीरे वहाँ पर उद्योग धंधे बढ़े, नगर बसने लगे। 1917 की अक्टूबर क्रांति के जरिए क्या होता है, रूस की सत्ता पर समाजवादियों ने कब्जा कर लिया। मैंने आपको बताया कि रूस में सबसे पहले समाजवादियों ने सरकार बनाई। इससे पहले रूस में क्या था, जारों का शासन था बच्चों, जो क्या थे, निरंकुश राजा हुआ करते थे। फरवरी 1917 में क्या होता है, राजशाही का पतन और अक्टूबर की घटनाओं को ही अक्टूबर क्रांति कहा जाता है। अभी फरवरी 1917 में जो राजशाही का पतन हुआ और फिर फरवरी 1917 से लेकर जो जो घटनाएं घटित हुई उन सभी को किसका नाम दिया जाता है, 1917 की क्रांति का नाम या फिर अक्टूबर क्रांति का नाम दिया जाता है। तो ऐसा कैसे हुआ, अभी क्यों ये क्रांति हुई, क्रांति के समय रूस के सामाजिक और राजनीतिक हालात कैसे थे, इन सभी सवालों के जवाब हमें कब मिलेंगे, जब हमें पता होगा कि रूस की क्रांति के कारण क्या क्या थे। तो जो उससे पहले हम देखते हैं कि जो रूसी साम्राज्य है ना वो कैसा था या कौन कौन से क्षेत्र उसमें शामिल थे। देखिए कि 1914 में रूस और उसके पूरे साम्राज्य पर जार निकोलस द्वितीय का शासन था। मास्को के आसपास पड़ने वाले भू क्षेत्र के अलावा आज जो वर्तमान में फिनलैंड है, लातविया है, लिथुआनिया है, एस्तोनिया, पोलैंड, यूक्रेन व बेलारूस के कुछ हिस्से रूसी साम्राज्य के उस समय अंग थे। यह साम्राज्य प्रशांत महासागर तक फैला हुआ था और आज के मध्य एशियाई राज्यों के साथ साथ जॉर्जिया, आर्मेनिया व अजरबैजान भी इस साम्राज्य के अंतर्गत आते थे। रूस में ग्रीक ऑर्थोडॉक्स चर्च से उपजी रूसी ऑर्थोडॉक्स क्रिश्चियनिटी को मानने वाले कौन थे? बहुमत के लोग थे कि उनको, उनका भी अपना एक अलग चर्च था। लेकिन इस साम्राज्य के तहत रहने वालों में कैथोलिक, प्रोटेस्टेंट, मुस्लिम और बौद्ध भी उनके साथ साथ जो रूसी जनता थी उसके साथ साथ यहाँ पर अन्य धर्मों के लोग भी रहते थे। कैथोलिक, प्रोटेस्टेंट, मुस्लिम और बौद्ध भी इसमें शामिल थे। देखिए कि हम ये देखो रूसी साम्राज्य का ये डायग्राम भी, ये मानचित्र है जो ये दिखाया गया अभी कहाँ कहाँ पर रूसी साम्राज्य था। ये देखिए, ये जो ग्रीन वाला पार्ट है ये सारा क्या था, रूसी साम्राज्य के अंतर्गत आता था। ठीक है, तो इस डायग्राम के द्वारा रूसी साम्राज्य आप देख सकते हैं। उसके बाद इस मानचित्र में रूसी साम्राज्य और पहले महायुद्ध में शामिल यूरोपीय देशों को भी दर्शाया गया बच्चों कि कौन कौन सी केंद्रीय शक्तियां थी, जैसे कि जर्मनी, ऑस्ट्रिया और हंगरी। ये जो पिंक वाला पार्ट है ना, आपको पता है 1914 से लेकर 1918 तक प्रथम विश्व युद्ध चल रहा था। तो प्रथम विश्व युद्ध ने के कारण था, एक बहुत बड़ा कारण था, मेजर कारण था रूसी क्रांति का। तो उस समय किस तरह के सरकमस्टेंसेस थे कि जो ये पिंक वाला पोर्शन है, जैसे जर्मनी, ऑस्ट्रिया और हंगरी, ये क्या थे, केंद्रीय शक्तियाँ थी। और रूस, फ्रांस, इंग्लैंड, ये क्या थे, मित्र राज्य थे बच्चों। ये कौन से थे, मित्र राष्ट्र थे। तो ये दोनों क्या कर रहे थे, आपस में इनका युद्ध चल रहा था। तो रूस किसकी तरफ था, मित्र राष्ट्रों की तरफ था। तो क्या होता है प्रथम विश्व युद्ध में ना, तो रूस की जो हालत है तो इतनी खराब हो जाती है, लेकिन फिर भी वो युद्ध में लड़ रहा होता है। ठीक है, तो युद्ध के दौरान उसके बहुत सारे सैनिक हैं जो वो मर जाते हैं। तो जो रूस की जनता है ना, वो हर एक का मतलब कि अपनी परिस्थितियों के लिए, अपनी समस्याओं के लिए किसे जिम्मेवार मानने लगती है, जो रूस का निरंकुश राजा होता है उसे। तो इस कारण से रूस में क्रांति होती है। एक तो कारण ये हो गया, ठीक है। दूसरा कारण है निरंकुश शासन। मैंने आपको बताया कि जो जार निकोलस था बच्चों, वो क्या था, निरंकुश राजा था। वो आम जनता को कोई भी अधिकार देने के पक्ष में नहीं था। तो ये भी एक मेजर कारण था कि लोग उसके क्या व्यवहार से दुखी थे, तो उन्होंने क्रांति का रास्ता अपनाया। उसके बाद आता है सामाजिक विभिन्नता। पहले हमने फ्रांसीसी क्रांति किया भी था, उसमें भी सामाजिक कारण में आपको बताया था कि समाज तीन वर्ग में विभाजित था। ठीक इसी तरह से रूस में भी यही क्या थी, सामाजिक व्यवस्था थी। तो लोग क्या चाहते थे, सामाजिक व्यवस्था को बदलना चाहते थे। उसके बाद आता है आपका औद्योगिक क्रांति के कारण भी रूस क्या था, औद्योगिक दृष्टि से पिछड़ा हुआ देश था। यूरोप के अन्य देशों की अपेक्षा रूस में जो औद्योगिक क्रांति है वो क्या आती है, बाद में आती है। तो इससे क्या हुआ, वहाँ पर बड़े-बड़े कारखानों की स्थापना हुई, ठीक है। उसके बाद क्या होता है, कारखानों की स्थापना के बाद जो नगर है वो बसने लगे, गाँव से लोग नगरों की तरफ जाने लगे। तो अब जो वो व्यक्ति आम जनता थी ना, वो पहले जैसी नहीं रही, उनके अंदर जागरूकता आ गई थी क्योंकि वो गाँव से बाहर निकलने लगे थे। तो अब वो राजनीतिक अधिकारों का ज्ञान उनको हो गया था। अब वो सोचने लगे थे, समझने लगे थे, तर्क देने लगे थे भी क्या होना चाहिए, क्यों होना चाहिए, ऐसा होना चाहिए। तो उन्होंने धीरे धीरे राजनीतिक क्लबों की स्थापना शुरू कर दी। देखो आपको याद भी होगा जैकोबिन क्लब हमने किए थे फ्रांसीसी क्रांति के समय, ठीक इसी तरह के क्लब रूस में बनने लगे और अब सारी गतिविधियां क्या होने लगी, वहीं पर केंद्रित होने लगे। और इस तरह से जो रूस की जनता थी ना, उसके अंदर राष्ट्रवाद की भावना जागृत होने लगी। उसके बाद 1905 की क्रांति भी रूस में क्या होता है, 1905 में क्या होता है, क्रांति होती है, क्योंकि रूस क्या था, एक निरंकुश राजशाही था और अन्य यूरोपीय शासकों के विपरीत बीसवीं सदी की शुरुआत में भी जार राष्ट्रीय संसद के अधीन नहीं था। देखिए हमने फ्रांस की क्रांति में किया था भी, जो फ्रांस का राजा था वो कहीं ना कहीं संसद के अधीन था, जो स्टेटस जनरल था, लेकिन रूस में ऐसा नहीं था। उदारवादी उदारवादियों ने इस स्थिति को ख़त्म करने के लिए क्या की थी, बड़े पैमाने पर मुहिम चलाई थी। हमने तीन तरह के लोग किए थे कल वाली वीडियो में, उदारवादी, रेडिकल और रूढ़िवादी। तो जो उदारवादी थे उन्होंने क्या किए थे, इस तरह के मुहिम चलाई कि ऐसी व्यवस्था को ख़त्म किया जाए। तो 1905 की क्रांति के दौरान उन्होंने संविधान की रचना के लिए क्या किया था, सोशल डेमोक्रेट और समाजवादी क्रांतिकारियों को साथ लेकर किसानों और मजदूरों के बीच काफ़ी काम किया। तो रूसी साम्राज्य के तहत उन्हें राष्ट्रवादियों और इस्लाम के आधुनिकीकरण के समर्थक जद्दियों का भी समर्थन भी बहुत सारे लोग उनके साथ आ गए थे। तो रूसी मजदूरों के लिए जो 1904 का साल था वो बहुत बुरा था, क्योंकि जो ज़रूरी चीज़ें थी उनकी कीमतें बढ़ रही थी, बल्कि उन उसके विपरीत जो उनका वेतन था उसमें कोई बढ़ोतरी नहीं होनी थी, क्योंकि जो ये पूंजीपति थे ना, ये उनके वेतन में बढ़ोतरी नहीं कर रहे थे। तो क्या होता है, 1904 में असेंबली ऑफ रशियन वर्कर्स भी रूसी श्रमिक सभा की स्थापना होती है और इन्होंने क्या कर दिया, मजदूरों ने आंदोलन छेड़ने का ऐलान कर दिया। तो अगले कुछ दिनों के भीतर ही सेंट पीटर्सबर्ग एक बड़ा शहर था रूस का, यहाँ पर एक लाख दस हज़ार से ज़्यादा मजदूर काम के घंटे घटाकर भी वो अपनी जो स्थितियाँ थी ना उनको ख़त्म करवाना चाहते थे कि जो उनके काम के घंटे हैं वो निश्चित किए जाएँ, वेतन में वृद्धि की जाए, मजदूर और क्या है कार्य स्थितियों में सुधार किया जाए, तो वो हड़ताल पर चले जाते हैं। इसी दौरान जब पादरी गैपान के नेतृत्व में, एक पादरी है गैपान, वो नेतृत्व कर रहा है मजदूरों का, तो एक जुलूस विंटर पैलेस, विंटर पैलेस क्या था ये, विंटर पैलेस था जार का विशाल महल, जैसे फ्रांस में था ना राजा का वर्साय का राजमहल, राजमहल आया बार बार, ठीक है, ठीक उसी तरह से रूस में था विंटर महल जहाँ पर राजा रहता था, के सामने पहुंचता है और पुलिस और कोसैक्स ने मजदूरों पर हमला बोल दिया। अभी जो राजा था उसने उन पर हमला बुलवा दिया। तो इस तरह से 1905 की क्रांति की शुरुआत होती है। सारे देश में क्या हुआ, हड़ताल हुई। जब नागरिक स्वतंत्रता के अभाव का विरोध करते हुए विद्यार्थी अपनी, फिर धीरे धीरे क्या होता है, इसमें जो भी दुखित थे ना रूस के राजा से, यानी कि जार से, वो सारे उसके अंदर शामिल हो जाते हैं। और इस तरह से 1905 की क्या होती है, क्रांति होती है। इसके दौरान क्या होता है, अब रूस की जो 1905 की क्रांति है, इसके बाद क्या होता है, एक संसद का निर्माण कर दिया जाता है, जिसके अधीन कौन होता है, राजा कार्य करता है। तो जो 1905 की क्रांति है बच्चों, ये नींव का काम किया इसने 1917 की क्रांति के लिए। उसके बाद पश्चिमी यूरोप का प्रभाव एक और कारण आता है। भी जो यूरोपीय, पश्चिमी यूरोप के जो कंट्रीज थी ना, वो क्या थी, रूस की अपेक्षा बहुत ज़्यादा आगे थी, उनसे मॉडरेट थी। तो कहीं ना कहीं उनके विचारों का प्रभाव भी किस पर पड़ा, रूस के लोगों पर पड़ा। तो इससे रूस के लोग क्या हुए, जागृत हुए और उन्होंने अपनी कार्यस्थितियों में सुधार के लिए क्रांति के मार्ग को अपनाया। उसके बाद आता है हमारा नेक्स्ट जो रीजन है, मध्यम वर्ग के विचारों में परिवर्तन। भी जो हमने बात की थी तीन स्टेट्स के बारे में, ठीक है, और उसमें क्या था, प्रथम स्टेट जिसमें कुलीन सॉरी पादरी वर्ग था, धर्म से रिलेटेड जो लोग थे, और दूसरा स्टेट था जिसमें कौन थे, कुलीन वर्ग थे, ठीक है, और तीसरा था आम जनता। तो जो एक आम जनता थी, जो तीसरा जो वर्ग था, उसमें से एक मध्यम वर्ग निकल कर सामने आया। वही एक सारे कारण है इसके, देखिए बच्चों, जो फ्रांसीसी क्रांति के थे, सेम एज it is. तो वो मध्यम वर्ग था, उनके विचारों में धीरे धीरे परिवर्तन आया, क्योंकि कौन थे वो, पढ़े लिखे लोग थे, जिसमें वकील, डॉक्टर, इंजीनियर, अध्यापक शामिल थे। तो ये जो पढ़े लिखे लोग थे, ये क्या थे, नए विचारों वाले लोग थे, ये पुनर्जागृत लोग थे, ठीक है। तो इसके बाद इनके विचारों में परिवर्तन आया और इन्होंने क्या किया, क्रांति के मार्ग को अपनाया। उसके बाद प्रथम विश्व युद्ध का प्रभाव, जो तात्कालिक कारण था रूसी क्रांति का, मेजर जो कारण था वो यही था, प्रथम विश्व युद्ध की 1914 और 18 के बीच जो चला। तो 1917 में क्या होता है, प्रथम विश्व युद्ध से जो रूस है वो अलग हो जाता है। मैंने आपको एक मैप के जरिए बताया भी था कि फ्रांस, जर्मनी है जो वो केंद्रीय शक्तियों के रूप में लड़ रहे थे और मित्र राष्ट्र इसमें इंग्लैंड, ठीक है, और रूस क्या था, वो मित्र राष्ट्रों का साथ दे रहा था। दूसरी तरफ जो रूस के हालात थे वो बहुत ज़्यादा खराब थे। तो जो रूस की जनता थी ना, वो क्या मानती थी, अपनी सारी समस्याओं की जड़ किसे मान रही थी, रूस के राजा को, कि इसने जानबूझकर हमें युद्ध में झोंक दिया। बहुत सारे रूसी सैनिक युद्ध में हार रहे थे, क्योंकि जो मित्र राष्ट्र है वो युद्ध में लगातार हार रहे थे। तो इस तरह से क्या होता है, जनता में आक्रोश पैदा हो जाता है और एट लास्ट जो रूस का राजा होता है, जार होता है, जो वहाँ पर राजा को जार कहा जा रहा है, तो वो क्या करता है, अपने आप को युद्ध से अलग कर लेता है और इस तरह से वहाँ पर रूसी क्रांति होती है। Thank you students. तो देखिए आज हमने क्या किया, रूसी क्रांति के कारण, उसके बाद हम नेक्स्ट स्टेप करेंगे अगली वीडियो में।